Hello guys, welcome back to my channel. So guys, आज से करीब करीब एक महीना हो चुका है मैंने मेरे चैनल पे एक भी वीडियो अपलोड नहीं किया। मतलब पूरा का पूरा अनएक्टिव था मेरा अकाउंट, कुछ प्रॉब्लम था तो मैं बहुत ही कंफ्यूज था मेरे चैनल पे कौन से कैटेगरी पे वीडियो बनाऊं, कौन से कैटेगरी पे वीडियो बनाऊं। तो बहुत सोचने के बाद मैंने डिसाइड कर लिया मुझे कौन से कैटेगरी पे वीडियो बनाना है। मुझे टेक रिलेटेड वीडियो अपलोड करना है आपके लिए। तो आज से मैं कंप्यूटर में यूज होने वाले हर एक सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बताऊंगा और कुछ चीज़ जो टेक रिलेटेड है वो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आपको भी टेक रिलेटेड चीज़ों में इंटरेस्ट है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल वाला नोटिफिकेशन भी सिलेक्ट कर लेना। तो आजकल दुनिया जैसे हाईटेक हो रहा है, तो अगर आपके पास कुछ भी नॉलेज नहीं है टेक के बारे में तो आप कुछ भी नहीं। तो टेक्नोलॉजी को फॉलो कीजिए और मुझे फॉलो कीजिए। मैं आपको सिर्फ वर्ड, excel ये सब नहीं, बहुत सारे टेक्नोलॉजी रिलेटेड सब कुछ मैं आपको सिखाता रहूँगा। बस आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए। तो आज इस वीडियो पे मैं आपके साथ excel को लेके कुछ डिस्कस करूंगा। तो चलिए excel पे जाते। तो मेरे पास जो excel है ये 2013 का है। अगर आपके पास कोई सा भी है तो सब कुछ ही चलेगा, कुछ थोड़ा मोड़ा ऑप्शन इधर उधर है बट सेम ही है। तो excel को ओपन करने के बाद आपके पास एक सीट ओपन हो जाएगा। इस सीट के अंदर बहुत सारा सेल देखने को आपको मिलेगा। यहाँ पे जितने भी आपको रेक्टेंगल मिलेगा इन सब को कहते हैं एक एक सेल, याद रखना। तो यहाँ पे जो पेज खुलेगा इसको कहते हैं सीट। यहाँ पे सीट नंबर वन, आप जितने चाहो यहाँ पे सीट ले सकते हो। तो आज मैं basic excel के बारे में आपको बताऊंगा। और मेन आपको एक चीज जानना है रो और कॉलम के बारे में। ये रहा रो जो साइड पे जाता है, इसको कहते हैं रो, और कॉलम जो ऊपर से नीचे आता है इसे कहते हैं कॉलम। इस चीज को आपको याद करके रखना है, भूलना नहीं। excel का यूज हर जगह होता है। अगर आप स्कूल में हैं तो स्कूल का रिजल्ट बनाने भी excel का यूज होता है। अगर कैलेंडर बनाने भी excel का यूज होता है, और डाटा एंट्री पे भी excel का यूज होता है। मतलब आप excel सीख लो तो आपको एसेस आ जाएगा, फिर आप जब बाद में अकाउंट सीखोगे तब भी आपके पास इजी हो जाएगा। तो अगर कोई भी आप गाना गाओ तो सरगम का यूज होता ही, जैसा excel का यूज हर जगह यूज होता है। तो होम के अंदर आपको यहाँ पे जितने भी ऑप्शन देखने को मिलेगा तो आपको मैं बारी बारी से एक एक चीज यूज करके दिखाता हूँ। तो चलिए अब मैं आपको सिखाता हूँ कि excel पे कैसे आपको कॉपी पेस्ट करना है या कट पेस्ट कैसे करना है। आपको तो पता है कंट्रोल सी कंट्रोल we, पर यहाँ पे कैसे शॉर्टकट तरीके से यूज होता है तो चलिए देखो। यहाँ पे मैंने लिखा 85, तो आप कैसे ये इसको कॉपी करोगे, यहाँ पे कंट्रोल सी करके फिर यहाँ पे जाके कंट्रोल we करते हो।
या आप यहाँ पे क्लिपबोर्ड से कॉपी पेस्ट कर सकते हो। पर यहाँ पे excel पे बहुत ही शानदार कॉपी पेस्ट का ऑप्शन है। तो देखो यहाँ पर इसको मैं कैसे कॉपी करता हूँ। यहाँ पे आपको इस कॉर्नर पे लेके जाना है, एक प्लस का आइकॉन आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको ड्रैग कर देना है। देखो कितने सारे 85 हो चुका है। आप जहाँ पर भी लेके जा सकते हो, यहाँ पे भी देखो सब कुछ कॉपी हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे कट करता है। यहाँ पर इसको लेके जाना है, ओके, इसके साइड पे लेके आना है। यहाँ पर मूव का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको आप जहाँ पर भी रख सकते हो रख दो यहाँ पर। तो यहाँ पे देखो ऑटोमेटिकली कट हो चुका है। तो ये सब शॉर्टकट है। अब बात है फ्रंट। अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड या कुछ नोटपैड, वर्डपैड ऐसा कुछ चीज़ों में यूज किया है तो ये सब चीज़ आपको मालूम होगा। तो दिखा रहा हूँ तो एक छोटा सा एक बार दिखाई देता हूँ। तो यहाँ पे आप जो भी लिखोगे इसे आप कुछ भी स्टाइल दे सकते हो यहाँ से, जैसे कुछ भी स्टाइल हो जाएगा। यहाँ पे बोल्ड हो जाएगा, इटैलिक, अंडरलाइन, यहाँ पे डबल अंडरलाइन, ये सब कुछ चीज़ होगा। यहाँ पे साइज आप बढ़ा सकते हो, कलर दे सकते हो, ऐसा ही कुछ। तो इसके बाद आ जाता है अलाइनमेंट, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। यहाँ पर आप जो भी लिखोगे इसको सेंटर में लाना है, इस साइड, राइट साइड, कोई भी साइड यहाँ पे आप चूज करोगे तो इधर उधर जाएगा। तो अलाइनमेंट के अंदर यहाँ पे आ जाएगा दो मेन चीज, ये आप चीज शायद नहीं देखा होगा, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मान लो अगर आपके पास ये दो सेल एक ही तरह चाहिए, मतलब सी और डी एक ही सेल चाहिए, यहाँ पर दो सेल है, इसको आपको एक कैसे करना है, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है, फिर आपको मर्ज सेंटर पे जाना है, यहाँ पे देखो मर्ज हो जाएगा। यहाँ पर देखो एक ही सेल ये हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे रैप टेक्स्ट ये भी आपको जानना जरूरी है। तो देखो यहाँ पर मैं कुछ भी टाइप कर रहा हूँ, फिर उसको मैं सिलेक्ट कर लिया, यहाँ पे रैप टेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देखो एक तो रैप टेक्स्ट का यहाँ पे आइकॉन आ जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देखो फॉर्मेटिंग के ऊपर आपको कलर देखने को मिलेगा, आइकॉन देखने को मिलेगा, कौन सी चीज अपर गई है, कौन सी चीज डाउन, ये सब आपको देखना है। ग्रेटर देन भी आप देख सकते हो, मतलब आप कुछ रिजल्ट क्रिएट कर रहे हो या कुछ भी क्रिएट कर रहे हो, यहाँ पर आपको बहुत ही ईजी हो जाएगा। यहाँ पर देखो 85 अप है, मतलब ये ग्रो है। फिर यहाँ पे आता है नंबर, नंबर के अंदर आपको देखो जनरल, मतलब देखिए ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छा एक चीज़ है।
अगर आपको अकाउंटिंग चाहिए, देखो मैं यहाँ पे सिक्स टाइप किया, इस सिक्स को मुझे करेंसी देना है। यहाँ पे मैं अकाउंटिंग, यहाँ पे मैं अकाउंट को सिलेक्ट किया, देखो यहाँ पे हमारा रुपीस का चिन्ह आ चुका है। मतलब ये बहुत ही यूजफुल चीज़ है। फिर यहाँ पे परसेंटेज, कोमा, फिर आप यहाँ से करेंसी भी आप देख सकते हो आपका कौन सी करेंसी है, तो ये सब आप देख सकते हो। तो इसके बाद होम के अंदर आता है स्टाइल। तो स्टाइल सुन के आपको तो पता ही चल गया क्या ही होगा, मतलब आप जो भी टेक्स्ट लिखोगे उसका स्टाइल चेंज होगा। तो यहाँ पर मैं कुछ सेल सिलेक्ट कर लेता हूँ एफ से जे तक, यहाँ पर इतना, वो भी सेवन कॉलम। फिर आपको स्टाइल के अंदर सबसे पहले जो आता है कंडीशनल फॉर्मेटिंग, इसके अंदर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा, highlight cell, top to bottom, data brush and colour style. मैं आपको आइकॉन सेट से दिखाता हूँ कुछ चीज़। तो मैं यहाँ पर पहले वाला ही ऑप्शन सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे मैं जो भी टाइप करूँगा, जैसे कि फाइव, उसके बाद सिक्स, ए फोर, ये सब यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। मतलब ये सब स्टाइल देखो आप, फाइव यहाँ पे सबसे ज़्यादा कम है, यहाँ पर सिक्स है, तो ऐसा आपको देखने को मिलेगा। तो इनका क्या क्या यूज़ है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, और कहाँ पर यूज़ होता है ये भी मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो इसके बाद स्टाइल के अंदर आता है फॉर्मेट एज टेबल। तो नाम सुन के तो आपको पता ही चल गया है ये टेबल को कलर करेगा। यहाँ पर मैं इसको सिलेक्ट कर लिया, तो एक से तो मैं आपको नहीं दिखाऊंगा। यहाँ पर कुछ एक टेबल बना लिया और यहाँ पे फॉर्मेट एज टेबल, यहाँ पर मैं कोई भी एक सिलेक्ट कर दिया, फिर यहाँ पे ओके कर दिया। देखो यहाँ पे कलर हो चुका है, ठीक है। इसके बाद आता है, तो गाइज यहाँ पे देखो मैं जितने सारे सेल सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पर नॉर्मल है, आप यहाँ पर सिलेक्ट नॉर्मल है, यहाँ पर मैं बैट पे क्लिक कर दिया तो ये देखो कलरिंग हो चुका है। तो इसके भी बहुत सारे ऑप्शन है, आप यहाँ पे क्लिक करके अब मतलब प्रैक्टिस करो, देखो और भी जानो। मैं तो आपको सब कुछ नहीं दिखा सकता। तो फिर यहाँ पे आता है सेल, सेल के अंदर इंसर्ट, यहाँ पे आप सेल इंसर्ट कर सकते हो, इंसर्ट सीट, यहाँ पर देखो फिर एक सीट ओपन हो चुका है, यहाँ से आप इंसर्ट कर सकते हो। यहाँ पे डिलीट, तो गाइस यहाँ पे डिलीट, ऑल डिलीट कर देता हूँ, डिलीट सेल। फिर यहाँ पे होम के अंदर मुझे पता नहीं ये वाला एडिटिंग ऑप्शन होम के अंदर क्यों दिया गया है, मतलब ये बाद में यूज़ होता है। ये सब चीज़ आप जब प्लस माइनस करोगे तब ये सब यूज़ होता है। तो गाइज आज के लिए इतना ही, आप प्रैक्टिस करो, बाद में जो क्लास होगा उसके बाद में इंसर्ट के बारे में बताऊंगा और भी चीज़ आपको जानने को मिलेगा। तो आज का वीडियो मैं यहीं पर ख़त्म करता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और टेक रिलेटेड इंफॉर्मेशन जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए।